I hear the sounds of your heartbeat.
Hi everyone welcome back to my channel कैसे हो फ्रेंड्स आप लोग? I hope आप लोग सब अच्छे होंगे। एंड अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं, मेरे वीडियो को फ़र्स्ट टाइम देख रहे हैं मेक श्योर आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ साथ में नोटिफिकेशन बेल को ऑन करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा सो that आप लोग से मेरे कोई भी वीडियोस मिस ना हो। मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूँ थ्रू नोटिफिकेशन आप लोग को मेरे वीडियोस के अपडेट मिलते रहे टाइम टू टाइम एंड साथ साथ में आप लोग मेरे को इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ mother sparsh के rose and beetroot face ubtan का रिव्यू शेयर करूँगी। एंड इसके पहले मैंने mother sparsh का टर्मरिक का फेस ubtan का रिव्यू आप लोगों के साथ शेयर किया था, जो कि काफ़ी इफ़ेक्टिव एंड अमेजिंग था। एंड अगर आप लोगों ने नहीं देखा है मेरा वीडियो वीडियो मिस हो गया तो मैं एंड स्क्रीन पे उसको मेंशन कर दूँगी। आप लोग वहाँ पे क्लिक करके डायरेक्टली मेरे वीडियो पे जा सकते हैं। तो ये जो फेस ubtan है, इसका कैसा इफ़ेक्ट आएगा मेरे स्किन पे एंड इसको कैसे प्रिपेयर करना है, कैसे स्किन टाइप वाले अप्लाई करें एंड कितनी देर तक इसको आपको रखना है अपने स्किन पे एंड वीक में कितने टाइम आपको अप्लाई करना है, सारी चीजों के बारे में आगे डिटेल्स में बात करेंगे। पहले चलिए प्रोडक्ट का क्लोज लुक लेते हैं।
प्रोडक्ट की आउटर पैकिंग आप लोग को ऐसे कार्डबोर्ड जैसे बॉक्स में रिसीव होगी एंड इसकी प्राइस थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़ है। सेल्फ लाइफ टू ईयर की दी गई है एंड इसकी क्वांटिटी फोर्टी ग्राम है। मैंने इसको नायका डॉट कॉम से परचेज़ किया है। आप लोग mother sparsh के साइट पे भी जाके इसको चेकआउट कर सकते हैं, अमेजोन वगैरह पे भी अवेलेबल है। एंड इनर पैकिंग ऐसे प्लास्टिक कंटेनर में रिसीव होगी विथ गोल्डन लिड। एंड ये देख सकते हो, ये जैसे कि बीटरूट एंड रोज़ पेटल्स के साथ है, तो ये कलर थोड़ा वैसा ही मिलता जुलता है। एंड ये देख सकते हो इनर इसकी जो कंसिस्टेंसी है ये थोड़ी पाउडरी फॉर्म में है, जैसे कि आप लोग को एक बार क्लोज करके मैं शो कर रही हूँ। ये देख सकते हो ये बिल्कुल ऐसे पाउडरी फॉर्म में है, सारे कुछ को मीन्स क्रश करके इस ubtan वाला जो मीन्स इसका कंसिस्टेंसी इसको प्रिपेयर किया गया है। काफ़ी चीज़ों को इसमें इंक्लूड किया गया है सो that आपको इसके बेनिफिट्स मिल सके। चलिए अब ये जो mother sparsh का rose and beetroot face ubtan powder है इसको कैसे प्रिपेयर करना है ये देख लेते हैं। देख सकते हो मैंने एक खाली बॉल लिया, उसमें वन स्पून जो है ये जो मीन्स beetroot face ubtan powder है उसको ली हूँ एंड सेम वन स्पून मैं रॉ मिल्क ली हूँ। आप लोग चाहो तो प्लेन वाटर भी ले सकते हो अगर आपके पास रॉ मिल्क अवेलेबल नहीं है, बट इसका ज़्यादा बेनिफिट होगा अगर आप लोग रॉ मिल्क के साथ इसको प्रिपेयर करोगे तो। एंड इसको अच्छे से मिक्स करना है, जैसा कि आप लोग को दिख रहा था अभी वो थोड़ा सा मीन्स पतला था, बट ये थोड़ा सा ऐसी कंसिस्टेंसी में आ जाएगा। एंड देख सकते हो ऐसे करके आप लोग को इसको प्रिपेयर कर लेना है। एंड उसके बाद आपको फेस को अच्छे से क्लीन कर लेना है, कुछ भी आपके फेस पे नहीं हो, बस नॉर्मली आप फेस को फेस वॉश कर लीजिएगा। एंड इस पेस्ट को फिर आप लोग को अपने फेस पे with the help of brush apply करो या फिर ऐसे फिंगर से अप्लाई करो, ऑल डिपेंड अपॉन you. मैं अभी जब इसको अप्लाई कर रही हूँ ना तो मुझे मीन्स एक कूलिंग सा इफेक्ट लग रहा है, हल्की सी मीन्स टिंगलिंग सेंसेशन बोल सकते हो वैसा फील हो रहा है। एंड आप लोग एक बार पैच टेस्ट कर लीजिएगा इसको अप्लाई करने के पहले, मीन्स इसको थर्टी मिनट पहले आप किसी भी अपने मीन्स ईयर वगैरह के पीछे ऐसे करके पैच टेस्ट ज़रूर कर लीजिएगा एंड अगर आप लोग को कुछ मीन्स इरिटेशन वगैरह फील होती है तो इसको आप लोग यूज़ करना स्टॉप कर दीजिएगा। Because इसमें नेचुरल प्रोडक्ट्स यूज़ किए हुए तो मे बी ये एलर्जिक हो सकता है कुछ लोगों को, इसलिए मैं ये बता रही हूँ। एंड mother sparsh का ये जो beetroot face ubtan है ना, ये आपके स्किन को बिल्कुल मीन्स जगह देगा और इसमें जो रोज़ और बीटरूट को ऐड किया गया है ना, ये आपके स्किन की ब्राइटनेस को रिस्टोर करने में हेल्पफुल है। And it will also improve your skin tone and texture. And ये जो फेस ubtan है ना, इसमें रोज़, beetroot, केसर, नींबू, मौसमी, कोकोनट, काजू, तुलसी, बादाम, मूंगफली एंड चंदन को इंक्लूड करके बनाया गया। मीन सारे ही नेचुरल कितनी चीज़ों को इसमें ऐड किया गया है। एंड इसमें जो antioxidants rich blend of gulab and चुकंदर ऐड किया गया है, वो आपके स्किन को एक रिफ्रेशमेंट प्रोवाइड करेगा एंड आपकी स्किन जो अगर डल होगी, अनइवन होगी तो उसको इवन टोन बनाने में हेल्पफुल होगा। एंड इसमें जो प्रोमिनेंस ऑफ मौसमी, केसर, चंदन और रोज़, बीटरूट वगैरह ऐड किया गया है, ये आपके स्किन को एक रेडिएंट ग्लो प्रोवाइड करने में हेल्पफुल होगा। एंड ये जो फेस ubtan है ना, ये आपके फेस को डीपली क्लीन करने के साथ साथ एक्सफोलिएट करने का भी काम करता है, because इसमें जो ओट मिल्क एंड मूंगफली ऐड किया हुआ है वो एक्सफोलिएशन का काम भी करता है। मैं इसको प्रॉपरली अपने फेस एंड नेक पे अप्लाई कर चुकी हूँ एंड उसके बाद मैं इसको 10 से 15 मिनट फेस पे छोड़ दूंगी ड्राई होने के लिए। जैसा कि आप लोग देख रहे हो थोड़ा टाइम हो चुका है एंड ये जो है ये प्रॉपरली ड्राई हो चुका है। मेरी स्किन मुझे बिल्कुल खिंची खिंची सी फील हो रही है। तो वैसे तो इस पर मीन्स ऐसा डायरेक्शन दिया हुआ है कि आप लोग इसको जब ये सूख जाए तो नॉर्मल प्लेन वाटर से वॉश कर लेना है, बट मैं नहीं ऐसा करने वाली हूँ। मैं क्या करूँगी, रॉ मिल्क लूँगी एंड उसके बाद वापस इसको हल्का सा डैब डैब करके वेट कर लूँगी। इससे क्या होगा कि जब आप लोग वॉश करने जाओगे तो ये प्रॉपरली वॉश भी हो जाएगा। एंड मैं क्या करूँगी, इसको थोड़ा सा रब करूँगी सो that इसके और भी ज़्यादा बेनिफिट्स मिले, साथ साथ में स्किन जो है वो और भी अच्छे से एक्सफोलिएट हो जाए, जो भी डेड स्किन लेयर हो मेरे फेस पे वो रिमूव हो जाए एंड साथ साथ में आपके अगर मीन्स फेशियल हेयर हो तो वो भी रिमूव हो जाए। तो ये एक मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, जब भी मैं कोई ऐसा ubtan वगैरह यूज़ करती हूँ तो ऐसे करके उसको रिमूव करती हूँ। तो आप लोग भी ऐसे करके यूज़ कीजिएगा एंड बताइएगा आप लोग को कैसा लगा ये। एंड जैसा कि आप लोग देख सकते हो मैं हैंड को भी थोड़ा सा वेट कर ली हूँ एंड हल्के हाथों से मसाज करूँगी। एंड देख सकते हो ऐसा मसाज करने से क्या होगा कि आपके जो फेशियल हेयर्स होंगे ना वो रिमूव होंगे धीरे धीरे करके। एंड ये जो फेस ubtan है इसके चलिए कुछ फीचर्स के बारे में बात कर लेते हैं। ये आपके स्किन टोन एंड टेक्सचर को निखारने में हेल्पफुल करेगा। एंड इसमें जो goodness of rose, beetroot, saffron, sandalwood, oatmeal और काफ़ी चीज़ों को ऐड किया हुआ है। लाइक ये सारी चीज़ों के बेनिफिट्स मिलेंगे आपके स्किन को। जो आपके स्किन डल लगती हो वो ब्राइटनिंग दिखने लगना शुरू हो जाएगी एंड ग्लोई भी दिखेगी। एंड इसमें जो लिप्स वगैरह ऐड किए हुए हैं ना वो स्किन को डीपली हाइड्रेशन प्रोवाइड करेगा, नरिशमेंट प्रोवाइड करेगा एंड एज अ रिजल्ट आपको एक soft glowy and dewy look मिलने वाला है। जैसे कि अभी समर है ना, तो हम लोगों को क्या समर में डलनेस एंड स्किन टैनिंग वगैरह होना बिल्कुल कॉमन प्रॉब्लम है।
तो इसके रेगुलर यूज़ से क्या आपकी स्किन हेल्दी दिखेगी, ग्लोई महसूस होता है आपको इसको यूज़ करने से। तो थोड़े टाइम ही आपको ऐसे इससे मसाज करना, बहुत टाइम तक नहीं, सो that कि ये अच्छे से आपके फेस से रिमूव हो जाए, जैसा कि आप लोग को दिख रहा होगा। बट ये एक चीज़ मैं बोल सकती हूँ, इसको थोड़ा सा जब मैं यूज़ कर रही थी ना तो थोड़ा मैसी ज़रूर हो गया था, मीन्स इधर उधर गिरना एंड मेरे कपड़े भी थोड़े से मीन्स देख सकते हो जैसे कि आप लोग कह सकते हो, तो आप लोग कुछ पुराना सा टॉप वगैरह ही वियर करके आफ्टर डैट इस वाले जो ubtan मास्क है इसको आप लोग अप्लाई कीजिएगा, सो that आपका कुछ नया नया बोलते हैं ना वो वेस्ट ना हो क्लोथ्स वगैरह, दैट्स वाई. एंड यस, अगर इसकी फ्रेगनेंस की बात करूँ ना तो इसमें हल्की सी मुझे कोकोनट एंड बीटरूट की फ्रेगनेंस आ रही थी एंड हल्की सी रोज़ पेटल्स की, और ऐसा कुछ हार्ड फ्रेगनेंस मेरे को इसमें से नहीं आ रही थी। एंड ये जो ubtan है इसको आप लोग ट्वाइसली यूज़ कीजिएगा एवरी वीक, सो दैट आप लोग को इसका बेस्ट रिजल्ट मिलने वाला है। एंड यस, हर स्किन टाइप वाले इसको यूज़ कर सकते हैं, हर स्किन टाइप पे ये सूटेबल है। एंड कोई ऐसा मेरे को मीन्स इरिटेशन वगैरह और कुछ ऐसा फील नहीं हुआ जब मैं इसको ऐसे रब वगैरह कर रही थी तो। तो थोड़े टाइम मसाज करने के बाद देख सकते हो ये बिल्कुल ऐसा हो चुका, अच्छे से रिमूव हो गया। मीन्स आधा से ज़्यादा प्रोडक्ट तो ये मेरे रब करते ही रिमूव हो चुका है। एंड अभी बस थोड़ा सा मिल्क एंड इसके कलर, मुझे पता है डाउट भी हो रहा था कि पता नहीं इसके जो ऐसे डार्क से कलर दिख रहे हैं वो कहीं फेस पे तो नहीं रह जाएगा, बट ऐसा कुछ नहीं था। एंड चलिए अब इसको मैं क्या करती हूँ कि प्लेन वाटर से वॉश कर लेती हूँ। एंड प्लेन वाटर से वॉश करने के बाद आप लोग देख सकते हो मीन्स फ्रेश दिख रही है मेरे को मेरी स्किन। तो चलिए पहले इसको टॉवल से पैड ड्राई कर लेते हैं। एंड पैड ड्राई करने के बाद आप लोग के सामने बिल्कुल रिजल्ट है, तो आप लोग को बिल्कुल दिख रहा होगा मेरी जो स्किन है वो बिल्कुल ब्राइटन दिख रही है, ग्लोई दिख रही है। बहुत अच्छा मेरे को इसका रिजल्ट देखने को मिला है एंड वाकई मेरे को अच्छा लगा ये भी जो रेंज मैंने mother sparsh का ट्राई किया था। तो अभी मैं mother sparsh के प्रोडक्ट को करंटली ट्राई कर रही हूँ, एक दो एक दो प्रोडक्ट को। एंड इस फेस ubtan को आप लोग भी अपने डेली रूटीन में इंक्लूड करिएगा, सो दैट आपको भी आपके स्किन जो है वो डूई पेटल सॉफ्ट फील होएगी, काफ़ी सॉफ्ट लग रही है। एंड सीटीएम कर लोगे तो और भी ग्लोई ग्लोई सी दिखने वाली है। तो डेफिनेटली मैं आप लोग को सजेस्ट करूँगी आप लोग भी ये जो mother sparsh का रोज़ एंड beetroot ubtan है इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। एंड आई होप आज का वीडियो आप लोग के लिए हेल्पफुल रहा होगा। किसी और दूसरे प्रोडक्ट का अगर आप लोग रिव्यू जानना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट डाउन करके ज़रूर बताइएगा। एंड वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक कर दीजिएगा। वीडियो को फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिएगा। एंड मैं ऐसे ही कंटेंट लेके बहुत जल्द मिलूंगी। सो तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।